नमस्ते और स्वागत है दोस्तों। क्या आप लंबे बाल रखने की शौकीन महिला हैं? जब आप अपने बालों को संवारते हैं तो टूटे हुए बालों का क्या करते हैं? क्या आप उन्हें इधर-उधर फेंक देते हैं या कूड़ेदान में डाल देते हैं? अगर हाँ, तो सावधान हो जाइए। यह गलती आपके जीवन में कई तरह की परेशानियां ला सकती है। सोचिए, क्या आप हमेशा शारीरिक रूप से बीमार रहती हैं? क्या आपके ऊपर किसी ने तंत्र-मंत्र कराया हुआ है? क्या नकारात्मक शक्तियां आपको अपने वश में कर लेती हैं? क्या आप हमेशा गुस्से में और चिड़चिड़ी रहती हैं? क्या आप कई तरह की आर्थिक, मानसिक और शारीरिक परेशानियों से जूझ रही हैं? पंडित प्रदीप जी मिश्रा जी का कहना है कि जो महिलाएं अपने टूटे हुए बालों को इधर-उधर फेंक देती हैं, उनके जीवन में कई तरह की परेशानियां बिना बुलाए ही आ जाती हैं। ऐसी महिलाओं पर नकारात्मक शक्तियों का प्रभाव हमेशा ही ज्यादा रहता है। तो सवाल है कि आखिर टूटे हुए बालों का क्या करें और टूटे हुए बालों को इधर-उधर फेंकने से हमें कैसी परेशानियां भुगतनी पड़ सकती हैं? इन सभी सवालों के जवाब जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन चालू कर लें। जब भी महिलाओं के श्रृंगार को लेकर कोई भी बात होती है तो हिंदू धर्मशास्त्र में समुद्र शास्त्र नामक एक पुस्तक है, जिसमें महिलाओं के बारे में कई तरह की बातें बताई जाती हैं। इसमें महिलाओं के चाल चलन से लेकर उनके श्रृंगार तक की हर एक जरूरी जानकारी लिखी गई है। समुद्र शास्त्र में कहा जाता है कि महिलाओं को माता लक्ष्मी का रूप माना जाता है। उनके लंबे बाल उनकी सुंदरता और माता लक्ष्मी के प्रतीक होते हैं। जिन महिलाओं के लंबे बाल होते हैं उन पर माता लक्ष्मी की विशेष कृपा रहती है और उन्हें जीवन में तरक्की मिलती है। लेकिन गुरुजी का यह भी कहना है कि अक्सर महिलाएं अपने बालों से संबंधित कई ऐसी गलतियां कर देती हैं जिनका खामियाजा उन्हें भुगतना होता है। जैसे कि अक्सर महिलाओं को यह नहीं पता होता है कि किस दिन उन्हें अपने बालों को धोना चाहिए और साथ ही यह भी भूल जाती हैं कि उन्हें अपने सिर के बाल कब कटवाने चाहिए और कब नहीं। सिर के बालों से संबंधित जो भी खास नियम और कानून होते हैं उनके बारे में भी महिलाएं लापरवाही बरतती हैं। तो दोस्तों, हिंदू धर्म में मान्यता है कि अगर सप्ताह के सातों दिनों में से कुछ विशेष दिन महिलाएं अपने बालों को धोती या कटवाती हैं तो यह उनके परिवार के लिए बिल्कुल भी उचित नहीं होता है। आपने अक्सर लोगों से कहते हुए सुना होगा कि महिलाओं को मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को बाल नहीं धोने चाहिए और नहीं कटवाने चाहिए। इसके अलावा कई लोग महिलाओं को सोमवार को भी बाल धोने के लिए मना करते हैं।
इसी के साथ महीने में कुछ ऐसे खास दिन बताए जाते हैं, जैसे अमावस्या, पूर्णिमा और एकादशी, जिन दिनों महिलाओं को बाल धोना या कटवाना वर्जित होता है, क्योंकि ज्योतिष कहते हैं कि इन दिनों में चंद्रमा ऊंची या नीची स्थिति में होता है, जिससे यह हमारे मन और मस्तिष्क को प्रभावित कर सकता है और न केवल उनके स्वास्थ्य को बल्कि उनके जीवन और घर परिवार पर भी असर डालता है। गुरुजी का कहना है कि सोमवार वाले दिन सुहागन स्त्रियों को बाल धोने और कटवाने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे उनके पति की तरक्की में रुकावट आती है। वहीं मंगलवार को जो भी सुहागिन महिलाएं अपने बाल धोती हैं, उनके कुंडली में मंगल ग्रह कमजोर होता है, जिससे उन्हें तरह-तरह की परेशानियां होती हैं और उनके जीवन में नकारात्मकता का प्रभाव बढ़ने लगता है। मंगलवार को महिलाओं को बाल कटवाने और अपने टूटे हुए बालों को यहां वहां फेंकने से भी बचना चाहिए। जिन महिलाओं के छोटे या बड़े भाई बहन हैं, उन्हें भी मंगलवार को बाल धोने से बचना चाहिए, क्योंकि मंगल ग्रह आपके भाई बहनों से संबंधित होता है। जो महिलाएं मंगलवार और सोमवार को अपने बाल धोती हैं, उनके भाई बहनों के जीवन में कई परेशानियां आ सकती हैं। बुधवार को बाल धोना आपके धन संपदा, समृद्धि और व्यापार में बढ़ोतरी के लिए काफी फायदेमंद हो सकता है। वहीं गुरुवार को बाल धोना और कटवाना दोनों ही बहुत अशुभ माना जाता है। कहा जाता है कि इससे न केवल घर में दरिद्रता फैलती है, बल्कि आर्थिक तंगी भी होती है, धन की हानि होने लगती है और आपका गुरु ग्रह, जो आपकी अमीरी और वैभव के लिए जाना जाता है, कमजोर हो जाता है। इससे आप भले ही राजा क्यों ना हो, आपको कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। शुक्रवार का दिन महिलाओं के बाल धोने और कटवाने के लिए बेहद शुभ माना जाता है। यह माता लक्ष्मी का दिन है। हालांकि इस दिन महिलाओं को बाल कटवाने नहीं चाहिए, लेकिन अगर आप बाल कटवाते हैं तो ध्यान रखें कि अपने बालों को कहीं भी ना फेंकें। ऐसा करने से आपके धन की हानि होगी। शुक्रवार को बाल धोने से आपको शुक्रदेव और माता लक्ष्मी की कृपा मिलती है, जिससे आपके घर में धन संपदा, वैभव, ऐश्वर्य और सुख समृद्धि में बढ़ोतरी होती है। शनिवार और रविवार को भी महिलाओं को बाल धोने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे आपकी कुंडली में शनि, राहु, केतु कमजोर हो जाते हैं, जिससे शारीरिक, मानसिक और आर्थिक परेशानियां हो सकती हैं। इसके अलावा अमावस्या, पूर्णिमा और एकादशी जैसे विशेष दिनों पर भी महिलाओं को बाल धोने से बचना चाहिए, क्योंकि ये दिन भी बाल धोने के लिए शुभ नहीं माने जाते हैं। समुद्र शास्त्र कहता है कि महिलाओं को अपने बाल नहीं कटवाने चाहिए, क्योंकि उनके बाल माता लक्ष्मी से संबंधित होते हैं। आपके बाल जितने लंबे होते हैं उतनी ही धन दौलत और ऐश्वर्य में बढ़ोतरी होती है। लेकिन अगर आप अपने बाल कटवाते हैं तो ध्यान रखें कि अपने बालों को कहीं ना फेंकें, किसी के पैरों में ना आने दें।
और न ही खुले में छोड़ें। जब महिलाएं अपने बालों में कंघी करती हैं तो भी कई बाल टूट जाते हैं। महिलाएं इन बालों को कचरे में या सड़क पर नहीं फेंकें। महिलाओं को यह जानना जरूरी है कि उनके बालों से तंत्र शास्त्र किया जाता है। जो महिलाएं अपने बालों को यहां वहां फेंक देती हैं, उनके बाल तांत्रिक या नकारात्मक शक्तियों के हाथ लग सकते हैं। इससे बालों का गलत प्रयोग हो सकता है और उन पर बुरी शक्तियों का असर हो सकता है। तांत्रिक लोग महिलाओं के बालों का प्रयोग करके उन पर वशीकरण भी कर सकते हैं और तंत्र शास्त्र में शक्तियों को सिद्ध करने के लिए भी उनका इस्तेमाल करते हैं। तो परम पूज्य गुरुजी का कहना है कि अगर आपके बाल झड़ते या टूटते हैं तो उन्हें इकट्ठा करके कहीं मिट्टी में दबा दें। अगर ऐसा नहीं कर सकते तो जब भी बालों को कचरे में फेंकें तो उन पर थूक दें। ऐसा करने से कोई भी तांत्रिक या बुरी शक्ति आपके बालों का इस्तेमाल नहीं कर पाएगी। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि गुरुजी की बताई हुई बातें आप अपने जीवन में जरूर अपनाएंगे। अगली बार बालों को यहां वहां फेंकने से पहले कई बार सोचें और गुरुजी के बताए हुए उपायों को अपनाकर अपने जीवन में आने वाली परेशानियों से छुटकारा पाने की कोशिश करें। अगर आपको गुरुजी की बातें और चेतावनी पसंद आई तो इस ज्ञान को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अगर दोस्तों जी आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो हमें कमेंट में जय लक्ष्मी माता लिखकर जरूर बताएं। माता लक्ष्मी सदैव आप पर अपनी कृपा बनाए रखें। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में लिखें। धन्यवाद।